नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कक्षा 1 से 7 तक का नया परीक्षा प्रारूप तैयार, साल में 6 परीक्षाएं। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में अब कक्षा 1 से 7 तक के बच्चों की वर्ष भर में 6 परीक्षाएं होंगी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इस संबंध में दिशा निर्देश दिया है। हर 3 माह पर एक परीक्षा होगी। 3 माह पर ली जाने वाली कुल 4 परीक्षाएं होंगी। इसके अलावा 6 माह पर 2 परीक्षा SA1 व SA2 होगी। बता दें, SA1 परीक्षा इस वर्ष नवंबर में और SA2 मई 2023 में ली जाएंगी। 3 माह पर होने वाली परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र संबंधित जिला के डायट द्वारा तैयार की जाएगी, जबकि 6 माह पर होने वाली परीक्षा का प्रश्न पत्र JCERT द्वारा तैयार किया जाएगा। राज्य में अब तक सरकारी स्कूलों में वर्ष भर में 2 परीक्षा ली जाती थी। स्कूलों में फिलहाल हर 6 माह पर परीक्षा लेने का प्रावधान था। Jharkhand में शुक्रवार से लगातार 3 दिन भारी बारिश की संभावना है। इस दौरान तेज हवा भी चलेंगी। मौसम विभाग की माने तो बंगाल में गुरुवार की रात तक मानसून के पहुंचने की उम्मीद है। इसके बाद संथाल परगना और बिहार के रास्ते मानसून के Jharkhand में प्रवेश करने की संभावना है। बता दें, 2 से 3 दिनों के अंदर मानसून के घने बादल पूरे Jharkhand में छाने की उम्मीद है। इस दौरान तेज हवा के साथ भारी बारिश की संभावना है। 24 जून से लेकर 25 जून तक राज्य के कुछ स्थानों पर हल्के से मध्य दर्जे की बारिश की संभावना है। मांडर उपचुनाव में 61% वोटिंग। रांची जिले के मांडर विधानसभा सीट पर गुरुवार को उपचुनाव पूरी तरह शांतिपूर्ण संपन्न हो गया। इसमें कुल 61.25% वोट पड़े। कुल 14 उम्मीदवारों का भाग्य EVM में कैद हो गया है। बता दें, शिल्पी नेहा तिर्की चुनाव जीतेंगी, अपने पिता बंधु तिर्की के सीट बचाने में सफल रहेंगी या गंगोत्री कुजूर की वापसी होगी। दोनों की लड़ाई में देव कुमार धान बाजी मारेंगे। यह 26 जून को होने वाली मतगणना से साफ होगा। शिल्पी नेहा तिर्की कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ रही थी, वहीं झामुमो ने इनको समर्थन दिया था। Jharkhand के 10 लाख किसानों को KCC loan. Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार ने 10 लाख किसानों को KCC का लोन देने का लक्ष्य निर्धारित किया है। इस लक्ष्य को हासिल करने के लिहाज से लातेहार स्टेडियम में बिरसा किसान सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। इस मौके पर राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गढ़वा, पलामू और लातेहार के किसानों के बीच KCC loan का वितरण किया। बता दें, इन 3 जिलों में 52,000 किसानों के बीच KCC loan वितरण की घोषणा की गई, जबकि राज्य के 250 प्रखंड में KCC वितरण को लेकर मेगा कैंप लगाया गया, जिसमें 400 करोड़ रुपए का KCC loan किसानों के बीच वितरण किया गया है।
Jharkhand सरकार यूके में उच्च शिक्षा को लेकर छात्रवृत्ति योजना का किया बदलाव। Jharkhand सरकार ने यूनाइटेड किंगडम में उच्च शिक्षा प्राप्त करने से संबंधित छात्रवृत्ति योजना में कई बदलाव किए हैं। इसके तहत मरंग गोमके जयपाल सिंह मुंडा पारदेशीय छात्रवृत्ति योजना का लाभ अब अनुसूचित जनजाति के अलावा अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग के छात्र छात्रों को भी मिलेगा। साथ ही 30% सीटें छात्राओं के लिए आरक्षित रहेंगी। हालांकि सीटें नहीं भरने पर आरक्षित सीटें छात्रों से भी भरा जा सकेगा। साथ ही इसमें एक नई छात्रवृत्ति योजना शामिल की गई है। Jharkhand के सहायक पुलिसकर्मियों की कोई नहीं सुनता। Jharkhand राज्य में पुलिसकर्मियों की कमी को देखते हुए राज्य सरकार ने 2017 में पूरे राज्य में संविदा के आधार पर 2500 सहायक पुलिसकर्मियों की भर्ती की थी, जिसमें पलामू जिले से 200 सहायक पुलिसकर्मियों की नियुक्ति की गई थी। बता दें, पलामू जिले के सभी थाना क्षेत्रों में इस समय 165 सहायक पुलिसकर्मी कार्यरत हैं। इनकी ड्यूटी ट्रैफिक विभाग, पीसीआर थाने की कानून व्यवस्था को सुधारने के लिए लगाई गई है, लेकिन इनकी मांगों पर किसी का ध्यान नहीं है। बता दें, कोरोना काल में भी सहायक पुलिसकर्मियों ने दिन रात ड्यूटी की। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में इन्हें पलामू के नक्सल इलाकों में भी भेजा गया। अपना कर्तव्य ईमानदारी से निभाया। ऐसा करने के बाद भी Jharkhand सरकार उनके साथ सौतेला व्यवहार कर रही है। भगवान जगन्नाथ का रथ बनाने पहुंचे थे कारीगर, चोरों ने सामान चोरी किया। Jharkhand की राजधानी रांची में जगन्नाथ मेले का अपना ही मजा है और इसका पौराणिक इतिहास भी रहा है। पिछले 2 वर्षों से कोविड-19 के कारण इस मेले का आयोजन नहीं हुआ था, लेकिन इस वर्ष मेले का आयोजन किया जाना है। सबसे बड़ी विडंबना यह है कि जिन कारीगरों पर भगवान जगन्नाथ के रथ को बनाने का दरोमदार था, अब उन कारीगरों के सामान ही चोरी हो चुके हैं। बता दें, चोरी की इस घटना को लेकर रांची के धुरवा थाना में एफआईआर दर्ज की गई है। सीएम Hemant ने चंदवा मंदिर में की पूजा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गुरुवार को लातेहार जिले के चंदवा नगर मंदिर पहुंचकर पूजा अर्चना की। उन्होंने Jharkhand की समृद्धि एवं खुशहाली की कामना की। उन्होंने मंदिर के बारे में जानकारी ली। मुख्यमंत्री के साथ कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के मंत्री बादल, महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग के मंत्री जोबा मांझी, मनिका विधायक रामचंद्र सिंह चेरो, मुख्यमंत्री के सचिव विनय कुमार चौबे उपस्थित थे। पूजा सिंघल 5 जुलाई तक जेल भोगेंगी। भ्रष्टाचार के संगीन आरोपों में निलंबित Jharkhand की पूर्व खान उद्योग सचिव आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल 5 जुलाई तक जेल भोगेंगी। उनकी हिरासत अवधि एक बार फिर से बढ़ा दी गई है। बुधवार को पूजा सिंघल ईडी की विशेष अदालत में हाजिर हुई। मनी लॉन्ड्रिंग की आरोपित निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल एवं सीए सुमन कुमार की ईडी की विशेष अदालत में पेशी हुई।
रांची होटवार जेल में एक दिन में मिले 150 मोबाइल। रांची के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा होटवार में एक ही दिन में 150 मोबाइल फोन चलने के मामले में अब तक जेल के दोषी कर्मियों पदाधिकारियों को चिन्हित नहीं किया जा सका है। कारा निरीक्षणालय को रांची पुलिस की जांच रिपोर्ट का इंतजार है। हालांकि Jharkhand पुलिस की आतंकवाद निरोधक दस्ते की रिपोर्ट राज्य सरकार व कारा निरीक्षणालय को की गई थी, जिसमें जेल के भीतर भारी संख्या में मोबाइल चलने की पुष्टि हुई थी। रांची के खेलगांव थाने में भी एटीएस की एक जांच रिपोर्ट के आधार पर 1 मार्च 2022 को प्राथमिकी दर्ज हुई थी। कोरोना के बढ़ते मामले के बाद बाबा धाम आने वालों के लिए मास्क अनिवार्य। श्रावणी मेला को लेकर स्वास्थ्य विभाग ने भी अपनी तैयारी तेज कर दी है। विभाग की ओर से मेला में स्वास्थ्य सुविधा मुहैया कराने के लिए जरूरी दवा और मेडिकल सामग्री की मांग की गई है। बता दें, 2 साल बाद हो रहे श्रावणी मेले के आयोजन को लेकर कोरोना संक्रमण से बचाव और वैक्सीनेशन पर स्वास्थ्य विभाग का विशेष ध्यान है। सिविल सर्जन डॉक्टर CK शाही ने कहा है कि इस साल काफ़ी संख्या में श्रद्धालुओं के आने की संभावना है, इसलिए कोरोना से बचाव के लिए मेला क्षेत्र में मास्क पहनना अनिवार्य कर दिया गया है। साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के निर्देश दिया गया है। मेला क्षेत्र में 9 जगह पर कोविड जांच और वैक्सीनेशन की व्यवस्था रहेगी। द्रौपदी मुर्मू शुक्रवार को करेंगी नामांकन। राष्ट्रपति पद के लिए एनडीए की साझा प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू शुक्रवार को नामांकन करेंगी। बता दें, गुरुवार को उनके नामांकन पत्र पर बतौर प्रस्तावक Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री और केंद्र सरकार के जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा और उड़ीसा से बीजू जनता दल के कैबिनेट मंत्री जगन्नाथ सरकार और टुकुनी साहू ने हस्ताक्षर किया। बता दें, केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने नई दिल्ली में संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी के आवास पर द्रौपदी मुर्मू के नामांकन पत्र पर प्रस्तावक के रूप में हस्ताक्षर किया। वहीं उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के निर्देश पर उनके कैबिनेट के दोनों मंत्री हस्ताक्षर करने के लिए दिल्ली पहुंचे। रजिस्टर्ड प्रवासी श्रमिकों की मौत पर आश्रितों को 2 लाख का अनुदान। प्रवासी मजदूरों की मौत होने पर राज्य सरकार उनके आश्रितों को 2 लाख रुपए तक की अनुदान राशि देगी। यह राशि पंजीकृत प्रवासी कारीगरों को ही दी जाएगी। जो पंजीकृत नहीं है उनके आश्रितों को 1.5 लाख रुपए की सहायता दी जाएगी। उसके पार्थिव शरीर को घर तक लाने का खर्च भी शामिल होगा, जिसके लिए जिला में 10 लाख रुपए तक का कोष भी गठित किया जाएगा। बता दें, श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग की ओर से Jharkhand राज्य प्रवासी मजदूर सर्वेक्षण एवं पुनर्वास योजना 2015 में आंशिक संशोधन पर अधिसूचना जारी कर दी गई है। द्रौपदी मुर्मू बोली, आदिवासी समाज के प्रति सम्मान। नए राष्ट्रपति के चुनाव को लेकर Jharkhand की पूर्व राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू को उम्मीदवार बनाया गया है। उम्मीदवार की घोषणा के बाद श्रीमती मुर्मू उड़ीसा मयूरभंज अंतर्गत रायरंगपुर स्थित अपने आवास में शुभचिंतकों से घिरी हुई है। बता दें, उनकी गुरुवार को भुवनेश्वर से नई दिल्ली जाने की तैयारी है, जहां उन्हें नामांकन पत्र भरना है। उन्होंने नाम की घोषणा के बाद संजीव सिंह से बातचीत की। बता दें, राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाए जाने की सूचना कैसे मिली, इस सवाल में जवाब में श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि घोषणा की जानकारी समाचार माध्यम से मिली। शाम में मैंने टीवी पर भी इसे देखा। कुछ देर बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ट्वीट से इसकी पुष्टि हो गई। यह मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि मेरा नाम की घोषणा समाज के अंतिम पायदान के व्यक्ति को ढूंढ निकालने के समान है। साथ ही यह नारी शक्ति का सम्मान भी है। यह बड़ी बात है। HEC और JSCA 25 जून को करेंगे समझौता। HEC और JSCA stadium प्रबंधन के बीच विवाद अब अदालत के बाहर सुलझाया जाएगा। इसके लिए दोनों पक्षों में सहमति बन गई है। HEC के अधिकारी ने बताया कि प्रथम दौर की वार्ता के बाद दोनों की ओर से 3-3 सदस्यों की टीम बनाई गई। कमेटी ने विवाद के हर पहलू पर विचार किया और निर्णय लिया है कि पहले हुए समझौते को लागू किया जाएगा। इसी के तहत JSCA ने HEC को बकाया 1.25 करोड़ रुपए का भुगतान किया है। रांची हिंसा में उपद्रव के दौरान सक्रिय थे बाहर के कई मोबाइल। रांची में गत 10 जून को हुए उपद्रव की घटना की जांच के दौरान SIT को बाहर के लिंक की जानकारी मिली है। SIT ने घटना में बाहरी लोगों की संलिप्तता पर तकनीकी शाखा के सहयोग से घटनास्थल व उसके आसपास के क्षेत्र का कॉल डंप हासिल किया था, ताकि पता लगाया जा सके कि घटना के दौरान वहां Jharkhand के बाहर के कौन कौन लोग मौजूद थे। बिरसा किसान से राज्य के किसान बढ़ेंगे आगे। श्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि हमारा देश किसानों के नाम से जाना जाता है। हाल के दिनों में केंद्र सरकार ने किसानों पर अत्याचार किया और काला कृषि कानून लाया, लेकिन किसानों ने अपने आंदोलन से केंद्र सरकार को उस कानून में बदलने पर मजबूर कर दिया। उन्होंने कहा कि पूर्व की सरकार ने मुख्यमंत्री आशीर्वाद योजना का नाम दिया। अन्नदाता को क्या हम आशीर्वाद दे सकते हैं? नहीं, इसलिए हमारी सरकार ने इसे बदलकर बिरसा किसान योजना का नाम दिया है। इस योजना से राज्य भर में किसानों को आगे बढ़ने का लक्ष्य रखा है। IPS Michael राज की अवधि 1 साल बढ़ी। Jharkhand कैडर के वर्ष 2006 बैच के IPS अधिकारी माइकल राज एस की केंद्रीय प्रतिनियुक्ति अवधि 1 साल और बढ़ा दी गई है। उनकी केंद्रीय प्रतिनियुक्ति अवधि जुलाई 2022 में समाप्त हो रही थी। वे 5 साल के लिए केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर गए थे। मूल रूप से तमिलनाडु के रहने वाले माइकल राज एस ने केंद्रीय प्रतिनियुक्ति का अधिकतर समय CBI Chennai गुजारा है।
डीपीएस छात्रा आदिति अंतर्राष्ट्रीय वाद विवाद में लेंगी भाग। डीपीएस रांची की आदिति श्रेया नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय वाद विवाद प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी। इसका आयोजन जिनेवा में किया जाएगा। इस अंतर्राष्ट्रीय वाद विवाद प्रतियोगिता में विश्व भर से प्रतिभागियों का चयन किया गया है। वर्तमान में Aditi National Law Institute University Bhopal से ग्रेजुएशन कर रही है। बिजली उपभोक्ताओं को राहत। अगर आपके मोबाइल पर भी बिजली कनेक्शन काटने और बिल बाकी रहने का मैसेज आता है तो जरा सावधान हो जाइए। यह लोगों के ठगने का साइबर अपराधियों का नया हथकंडा है। बता दें, इसके चंगुल में सैकड़ों उपभोक्ता आकर ठगे जा चुके हैं। राज्य और बाहर के साइबर अपराधी इससे जुड़ी घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। अब तक पुलिस को इससे संबंधित गिरोह को पकड़ने में खास सफलता हाथ नहीं आई है। काफ़ी दिनों से इस माध्यम से बिजली उपभोक्ताओं को ठग रहे साइबर अपराधियों पर नकेल कसने के लिए ऊर्जा विभाग ने उपभोक्ताओं को भी सावधान किया है। धन्यवाद।